एक ऐसा प्रवचनकार जिसके प्रवचन श्रवण के लिए हर जाति, संप्रदाय, समाज, क्षेत्र के लोग आतुर रहते हैं। एक ऐसा आत्मार्थी संत जो श्रमण संस्कृति की लौ को भौतिकता की चकाचौंध में भी निरंतर प्रज्वलित रखने हेतु संकल्पित है। एक ऐसा आध्यात्मिक योगी जो अपनी ध्यान साधना के द्वारा पूरे विश्व को सुख, शांति, समृद्धि का मार्ग दिखा रहा है। एक ऐसा समाज सुधारक जो अपनी परंपराओं के निर्वहन के साथ सामाजिक विसंगतियों, कुरीतियों, आडंबरों पर वैज्ञानिक तरीके से प्रहार कर रहा है। ऐसे महान व्यक्तित्व का नाम है Acharya सम्राट पूज्य श्री Shivmuni जी महाराज साहेब।
भगवान की वाणी का मूल उद्देश्य क्या होता है? उस वाणी का आपने कितना प्रयोग किया अपनी देह पर? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैंने और आपने कितना प्रयोग किया, कितने क्षण प्रयोग किया, कितना समय प्रयोग किया। जितना हमने इस जड़ काया की सुरक्षा के लिए कार्य किया। देखिए, जड़ काया, ये शरीर, ये जड़ काया, ये पुद्गल, ये प्रतिपल प्रतिक्षण बदल रही है। अशाश्वत, अध्रुव, दुख बाहुल। कितनी सुरक्षा की हमने इस जन्म में नहीं, हर जन्म में इस जड़ की सुरक्षा को महत्व दिया। मेरी जड़ काया के लिए हमने भोजन किया, आराम दिया, धन कमाया, संग्रह किया, परिवार बनाया, पत्नी, शादी हुई, बच्चे हुए, संबंध बनाए। शरीर ने जो चाहा, पांचों इंद्रियां ने पांचों इंद्रियों के सुख के लिए, आंखों ने जो दृश्य देखना चाहा वो देखा, कानों ने जो संगीत सुनना चाहा सुना, नासिका ने अच्छी से अच्छी सुगंध लेना चाहा कि दुर्गंध आई, हम तुरंत नाक पकड़ पकड़ लेते हैं। शिव जिह्वा ने जो रस लेना चाहा, पांचों इंद्रियों, छठा मन, जड़ काया की सुरक्षा के लिए, जड़ काया का पोषण करने के लिए, जड़ काया मेरे साथ रहे। ये मैंने और आपने इस जन्म में नहीं, हर जन्म में, चाहे देवलोक में गए वहाँ भी सुख ढूंढा, जड़ काया का सुख, आत्मा का नहीं। मनुष्य बने, जड़ काया का सुख।
पशु बने, जड़ काया का सुख। नरक का नेरिया भी सुख ढूंढ रहा है, कहीं मिल जाए। छोटे से छोटा प्राणी भी सुख। और भगवान ने अनादिकाल का मिथ्या तोड़ा कि जड़ की सुरक्षा छोड़ करके आत्मा की सुरक्षा में आ, अजीव की सुरक्षा छोड़ करके अजीव तुम अपनी सुरक्षा कर रहे हो। jinvani का मूल रूप में सार यही, जीव अपनी सुरक्षा करेगा और जड़ काया का प्रयोग करेगा तो क्या होगा? क्या होगा? जड़ यानी पर, आत्मा यानी स्वयं। यदि स्वयं की सुरक्षा करोगे तो आपके कर्मों का बंधन होगा ही नहीं। तो आज ये मिथ्यात्व तोड़ना, जन्मों जन्मों का मिथ्यात्व, मेरा शरीर ठीक रहे, मेरा परिवार ठीक रहे, खूब धन आ जाए, मेरे यशो का था गाता। देखो 95% सारी प्रार्थनाओं का सार क्या है? दो और दो पांच क्यों नहीं होते, चार क्यों रहते हैं? दो और दो। जो हमने बीज बोया वो मिल गया, पर हम नहीं चाहते, हम कुछ और चाहते, हम कुछ और चाहते। तो देख, यही सबसे बड़ा अज्ञान, मोह, मिथ्यात्व। इस शरीर की सुरक्षा के लिए मैंने और आपने, हम साधु भी बन गए तो सुरक्षा चाहते हैं, हमें मकान ठीक मिल जाए, साताकारी जगह मिल जाए, साताकारी आहार मिल जाए। अपनी बात करता हूँ, आपकी बात नहीं करता मैं। तुम्हारे घरों में जाते हैं, साताकारी आहार कहाँ से मिलेगा? श्रावक साताकारी कौन से होंगे? विहार करते हैं, विहार करते समय भी जहाँ पहुँचते हैं साताकारी कमरा है कि नहीं, रात को विश्राम ठीक से हो जाए कि नहीं। साधु बनने के बाद भी साता किसकी रहती है? शरीर की। यदि आप आत्मार्थी है तो आत्मार्थी कभी शरीर की सुरक्षा नहीं चाहता। आंधी हो, तूफान हो, सुख हो, दुख हो, मान मिले अपमान मिले, धन आए धन चला जाए, आत्मार्थी अपने आत्मा के स्वभाव में रमन करता है। ये लक्षण है संसारी का, मिथ्यात्वी का, आत्मार्थी। और जैसे जैसे आप आत्मा में स्थित होते चले जाओगे, आपके जीव की सुरक्षा होती चली जाएगी।
धर्म यही है, अनादिकाल से हमने अजीव की सुरक्षा चाहिए, शरीर की सुरक्षा चाहिए और आत्मा की सुरक्षा नहीं चाहिए। जीव की सुरक्षा, जीव की सुरक्षा क्या? जीव की सुरक्षा यानी क्या? आत्मा पर अनादिकाल से जो मोह, अज्ञान, मिथ्यात्व है नहीं, चिपक गया विभाव के कारण, वो दूर कैसे हो जाए? मैं आत्मा एकत्व का पोषण कैसे करूं? कुछ भी हो जाए, मैं अपने स्वभाव में स्थित रहने का पुरुषार्थ करूं। माना कि पंचम काल में नहीं रह सकते, पूर्णतः नहीं रह सकते, अंशतः क्षण क्षण, श्वास श्वास, पल पल, समय समय, एक एक कदम, एक एक कदम, एक एक कदम करके बच्चा भी रास्ता पार कर लेता है। अरे होश ही नहीं है, बेहोशी में जी रहे हैं, तप भी कर रहे हैं, साधुपना भी ले लिया, श्रावक के बारह व्रत भी ले लिया, उसी में उलझे हुए हैं। मेरा प्रार्थना करते हैं, चौबीसी पढ़ते हैं, यंत्र मंत्र तंत्र करते हैं, मेरा परिवार सुखी रहे, कोई दुख ना आए परिवार को, कोई रोग शोक ना आए, धन बढ़ता चला जाए। तो किसकी सुरक्षा चाहिए? जड़ की, शरीर की। शरीर के साथ क्या है? सारा तुम्हारा सारा संसार शरीर से जुड़ा हुआ है। चाहे कितना धनवान से धनवान व्यक्ति है, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे वैज्ञानिक है, चाहे आज की सारी सुविधाएं हैं, वो सब सेंट्रलाइज्ड जड़ काया के ऊपर, शरीर के ऊपर। शरीर को हमने महत्व दिया, जन्मों जन्मों से महत्व दिया। क्या महावीर ने शरीर को महत्व दिया? किसी तीर्थंकर ने? चक्रवर्ती थे, तीन चक्रवर्ती थे, घर बार छोड़ा, असुरक्षा, सुरक्षा में असुरक्षा में जीने का माना कि 24 घंटे नहीं, 1 घंटा 2 घंटे तो प्रयास करो असुरक्षा में जीने के लिए। असुरक्षा क्या? शरीर का मोह तोड़ो, जीव और अजीव का भेद करो। वही बात बार बार वही बात आ रही है, जीव और अजीव का भेद। तुमने जो प्रश्न का उत्तर दिया सही है, सटीक है, पर हम उसको एनालाइज करते हैं बार बार, हर ढंग से उसको गहरे कैसे उतर जाए। मुख्यतः है कि आज तक मैंने और आपने, हम साधु बन गए तो क्या, हम भी देखते हैं, हम भी सुरक्षा चाहते हैं, अपने शरीर की सुरक्षा चाहते हैं। जरा सी गर्मी लगी तो क्या हुआ, पंखे चला लिए, ठंडी लगी गर्म वस्त्र ओढ़ लिए, शाकाहारी भोजन नहीं मिला तो होटल में खाने चले गए। हम तो नहीं जाते, मतलब आपके घरों से जाके आहार ले आए, चाहे साताकारी मिल गया वहाँ चले गए, वो बहन के घर बड़े साताकारी आहार मिलता है। अपनी आलोचना हम कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं कि हम कोई दूध के धोए हुए हैं, दूध के धोए नहीं हैं हम भी। इस पंचम काल में मोह, शरीर का मोह आड़े आता है, आड़े आता है, बार बार आता है, पर 24 घंटे में 4 घंटे, 2 घंटे, 6 घंटे ऐसे जियो कि जैसे bhagwan mahaveer ध्यान में खड़े हैं, कौशक करके खड़े हैं, शरीर पर भयंकर उपसर्ग आ गया है, तुम समता में रहे, आधे घंटे का कौशक तो करो। आपने बढ़ाया कि नहीं? मैंने कहा जो आधा घंटा करते हो 35 मिनट करें, 35 से 40 मिनट करें, 40 से 45 मिनट करें, क्रम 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 बढ़ाते चले जाओ। और शरीर तो तुम्हारा सेवक है, जैसा चाहो तैयार है। मन भी सेवक है, शरीर भी सेवक है, इंद्रियां भी सेवक है, पर हमने शरीर को, इंद्रियां को, मन को मालिक बना दिया और आत्मा जो मालिक थी उसको नौकर बना दिया। जिस घर में सेवक मालिक बन जाए और मालिक सेवक बन जाए, उस घर की, उस फैक्ट्री की, उस दुकान की, उस संघ की क्या स्थिति होगी? बोलो क्या स्थिति हो जाएगी? मालिक नौकर बन जाए, नौकर मालिक बन जाए तो क्या स्थिति हो जाए? तो मालिक कौन? जीव, जीव आत्मा मालिक है। और मालिक को कुछ नहीं चाहिए, ना तुम्हारा भोजन चाहिए, ना तुम्हारा पानी चाहिए, ना तुम्हारे वस्त्र चाहिए, ना तुम्हें मकान चाहिए, ना मान चाहिए, ना अपमान चाहिए। मालिक स्वयं में संपन्न परिपूर्ण, इस पर अटल विश्वास रखो। कुछ ना पढ़ो, कुछ ना लिखो, कहीं ना जाओ, कुछ ना करो, केवल अपने में आ जाओ। भगवान क्या कहते हैं? अपने में स्थित हो जाओ, यानी जीव में, स्वयं में, स्वयं में स्थित हो जाओ। तो कल मैंने कहा था आपके सामने, स्वयं में स्थित रहने वाले जीव तत्व को कर्म पुद्गल प्रभावित नहीं करते। कर्म आएंगे, भयंकर से भयंकर कर्म भी आएंगे, पर प्रभावित नहीं करते। जैसे से बहन ने कहा कि अब कोई फर्क नहीं पड़ता, बुखार भी आ जाए दवा नहीं लेते और सहन कर लेते हैं। तो शुरू तो किया ना। संसार में रहने वाली घटना, कोई भी घटना हो, उसको प्रभावित नहीं करती।
चाहे भूचाल आए, भूकंप आए, आंधी आए, जन्म हो, मृत्यु हो, संयोग हो, वियोग हो, पाप कर्म का उदय हो, पुण्य कर्म का उदय हो, आत्मार्थी को कोई प्रभाव नहीं। किसका जन्म नहीं होता और किसका मृत्यु नहीं होता। जन्म और मरण एक शरीर का है, आत्मा का जन्म मरण नहीं। ऐसी पक्की दृढ़ धारणा बन जाए, ये धारणा इस जन्म में नहीं, अगले जन्म में भी आपके साथ जाए। और यदि शरीर की धारणा की, क्या करे बाप रे, कोई सेवा ही नहीं करता, कोई ध्यान ही नहीं देता, कोई पास में नहीं आता। ऐसा देखा है हमने बहुत से संतों को, साध्वियों को, श्रावकों को, जो धर्म आराधना करते हैं, अंत में मूढ़ हो जाते हैं। क्या करें, कोई सेवा ही नहीं करता, कोई पास में। ऐसे श्रावक भी हैं, ऐसे साधु भी हैं, अंत समय वृद्ध अवस्था में वो मूढ़ हो जाते हैं। कारण क्या? आत्मार्थ नहीं हुआ। साधु बन के तो क्या, साधक बन जाओ, साधु ना बनो। आत्मार्थ, आत्मा में स्थित होने का पुरुषार्थ। आत्मा में स्थित हो जाए तो साधु ना भी बने तो मोक्ष हो जाएगा। और साधुओं को मोक्ष होगा ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, तुम भी मोक्ष जा सकते हो। बस क्या बनो, साधक बन जाओ। और साधक बनने के बाद आत्मार्थी बन जाओ। आत्मार्थी का अर्थ क्या है? आत्मा के अर्थ को चाहने वाला, आत्मा में रमन करने वाला, आत्मा में स्थित होने वाला, आत्मा में रुचि रखने वाला, आत्मा के प्रति आस्था रखने वाला, आत्मा में रमन करने वाला, आत्मा में उतरने वाला, आत्मा में ठहरने वाला, आत्मा में स्थित होने वाला। क्षण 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 बढ़ोगे तो जरूर होगा। और इसकी पुष्टि कहाँ होगी? ध्यान शिविरों में होगी। उस शिविर में कौन सा सूत्र, कौन सी वाणी आप पर प्रभावित हो जाए और, और आप पुष्ट हो जाओ। ये साधना पुष्ट होती है जब आप ध्यान शिविरों में आते हैं। अक्सर हम लोगों को कहते हैं, लोग आते हैं, दर्शन करके जाते हैं और चले जाते हैं, एक दिन ठहरते हैं। मैं कहा भाई क्यों आ गए हमारे पास? मेरा पहला ही प्रश्न है, क्यों आए हमारे पास? वे दर्शन करने आए। दर्शन करके क्या मिलेगा? चेहरा देखोगे क्या देख लोगे? टीवी देख लो, चेहरा चेहरा देखने से कोई आनंद नहीं आता, दर्शन करने से आनंद नहीं आता। भगवान की वाणी श्रवण करने से, ध्यान करने से, उतरने से आपका मोह कर्म टूटता है।
किसी कर्म में ऐसी ताकत नहीं, वो वीर्य नहीं, वो समर्थ्य नहीं जो जीवात्मा के अनंत वीर्य को खंडित कर सके। आत्मा में अनंत वीर्य, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत सुख, अनंत शक्ति जो खंडित कर सके। तो क्यों खंडित हो जाती है? पकड़ छोड़ दो। सारी पकड़ जो जड़ काया के प्रति है, मेरा शरीर, मेरा मन, मेरी बुद्धि, मेरा परिवार, मेरा धन, मेरी संपत्ति, ये पकड़ एक दिन छोड़नी होगी, निश्चित छोड़, पहले छोड़ दो। हमने छोड़ दी, घर भर छोड़ दिया, इधर आ गए। तुम्हारा किसी का मन हो तो आ जाओ, मंच खुला है, माँ सती जी के पास भी खुला है, इधर भी खुला है। पकड़ छोड़ दो, चलो घर में रहो, हम नहीं कहते हमारे पास आओ, घर में रह करके घर की पकड़ छोड़ दो। यदि पकड़ छूट जाएगी तो घर के झगड़े होंगे ही नहीं। सासू बहू का प्रेम बना रहेगा, पिता पुत्र का प्रेम बना रहेगा, गुरु शिष्य का प्रेम बना रहेगा। झगड़े क्या होते? मैं माँ, मैं पत्नी, मैं पति, मैं गुरु, ये सारी पकड़ जो है ना, कोई इच्छा नहीं, क्या नाम, क्या शरीर, क्या ये एक संबंध बना है। कोई संयोग बना, माँ बन गई, पति बन गया, पत्नी बन गई, बेटा बन गया, बाप बन गया, और आयुष कर्म पूरा होगा, सब बिखर जाएगा। कौन बेटा और कौन माँ? इसके पहले भी तुम्हारे कोई माता पिता थे कि नहीं? और जब आयुष कर्म पूरा होगा फिर भी आगे कोई मिलेगा कि नहीं मिलेगा? फिर कुछ अपना है, सत्य क्या है तुम्हारे पास, शाश्वत क्या है? शाश्वत जीवात्मा, आत्मा, यही शाश्वत है। एक आत्मा सत्य है, ये jinvani है। jinvani का सार यही है कि तुम्हारी पकड़ छूट जाए। भगवान की सारी वाणी चाहे किसी रूप में लेके आती है, चाहे अपने कपिल मुनि का दृष्टांत सुना, पकड़ छोड़ दो। अध्रुव अशाश्वत दुख बहुल संसार में मैं कौन सा कर्म करूं, दुर्गति में ना जाऊं। क्यों शरीर के पोषण के लिए लोग मांसाहार का सेवन करते हैं, नॉन वेज खाते हैं, ड्रिंक करते हैं, नशा पता करते हैं, होटलों में जाते हैं, ठहरते हैं, सिनेमा देखते हैं। क्यों? शरीर का पोषण। आत्मा को कोई मनोरंजन नहीं चाहिए। एक है मनोरंजन, एक है आत्मरंजन। मनोरंजन में दुख ही दुख है और आत्मरंजन में सुख ही सुख है। जब तुम स्वयं स्थित हो जाओगे तो आत्मरंजन में आओगे तो सुख ही सुख।
पकड़ किसकी है? मेरे विचार। ये सारी परंपरा किसकी बनी? Sthankvasi, तेरापंथी, मंदिरवासी, दिगंबर, श्वेतांबर, जो भी है पकड़। दिगंबर कहते हैं हम ही सही हैं, नंगे हो जाओ तभी परमात्मा मिलेगा। दिगंबर की धारणा यही है। मोक्ष मानते नहीं, स्त्री को मोक्ष नहीं हो सकती क्योंकि नग्न नहीं हो सकती स्त्री। पकड़ है उनकी, और आज ही पकड़ है, चाहे कोई माने ना माने। दिगंबरों की, श्वेतांबरों की, Sthankvasi, तेरापंथी, मंदिर मार्गी, बीस थुई, तीस थुई, पता नहीं कितने थुई हैं, हमें तो पता ही नहीं क्या है। हमारे पास कोई आ जाए हम तो कहते हैं भैया हम एक आत्मा को मानते हैं, तुम्हारी मर्जी आना हो जाना जाओ, तुम्हारी इच्छा, हमने सब झंझट ही छोड़ दिए। और Sthankvasi की जो अपने स्थान में रहता है वो Sthankvasi. कितने ठाना से आप कहते हैं ना महाराज, कितने ठाना से? ठाना का मतलब आत्मा कितनी है तुम्हारे भीतर। दिगंबर क्या कहते हैं पिच्छी, कितनी पिच्छी? वो पिच्छी को महत्व देते, पिच्छी होती है ना उनकी, इतनी पिच्छी है वो। हम कहते ठाना, ठाना का मतलब कितनी आत्मा है आप। Sthankvasi परंपरा शुद्ध परंपरा थी। महाराज कितने ठाने थे, महाराज आपके सुख साता है, कितना सुख यानी आत्मा में सुख और साता शरीर में सुख, दोनों में सुख साता पूछते। ये अर्थ है सुख आत्मा में है, सुख शरीर में है ही नहीं। हम शरीर का सुख मान, शरीर में साता है। महाराज सुख साता है आपको। Sthankvasi धर्म है। तुम अपने में स्थित हो जाओ, अपने में स्थित होकर तो क्या हो जाएगा? तुम शून्य प्राप्त करोगे, तुम समाधि में उतर जाओगे। जब व्यक्ति शून्य में चला जाता है, समाधि में चले जाता है, तो भारी से भारी कर्म भी टूटते चले जाते हैं। इसलिए जितना आप ध्यान का गहरा अभ्यास करोगे, स्वतः ही कर्म टूटेंगे, पता ही नहीं लगेगा कौन सा भारी कर्म आ गया, भीतर का रस बढ़ने चला गया और आप शून्य में चले जाओगे, समाधि में। स्वयं में स्थित इस जीव को इस क्षण कुछ नहीं चाहिए। जब आप स्वयं में, मैं कह स्वयं में स्थित होना, हर क्षण नहीं रहते। जब आप वो क्षण, जब आप स्वयं में स्थित होते हैं, जीव को कुछ भी नहीं चाहिए, इच्छा भी नहीं, आवश्यकता भी नहीं, क्योंकि जीव स्वयं में परिपूर्ण है। जहाँ इच्छा नहीं, आवश्यकता नहीं, वही देहातीत की अवस्था है, देह के पार। जब आप ध्यान में होते हैं, कौशक में होते हैं, या वैराग्य में होते हैं, तो आपको कोई इच्छा नहीं, कोई आवश्यकता नहीं, कोई धारणा नहीं। परंपरा आत्मार्थी क्या करता है? आत्मा की सुरक्षा चाहता है, देह की सुरक्षा नहीं चाहता, इंद्रियों की नहीं, परिवार की नहीं। परिवार अपने आप चलता है। तुम परिवार का पालन पोषण करने वाले कौन हो? कौन पाल? तीर्थंकर भगवान।
संघ के नायक, सर्वोच्च सत्ता के धनी, क्या वो संघ चलाते हैं? वो धर्म में रहते हैं, संघ चलता है। तुम धर्म में रहो, संघ चलेगा। अपने, तुम परिवार में अपने स्वयं में स्थित रहो, तुम्हारा परिवार सुंदर चलेगा। प्रयास करके देखो, कुछ कहने की जरूरत नहीं। बेटा माने ना माने, उनको एक बार प्रेम से समझा दो, बेटे देखो मार्ग तो ये है, बाकी तेरी आत्मा को सुख। इतना ही कह दो, भगवान इतना ही कहते, ज़्यादा नहीं कहते। आपने ध्यान शिविर में सुना होगा, सारी बात बता देते हैं। सांसें तुम्हारी, अधिकार तुम्हारा, चुनाव तुम्हारा, जैसे आपकी आत्मा। और जिसने बदलना है वो बदल जाते हैं, नहीं बदलना वो नहीं बदलना। तुम अपने में स्थित रह के देखो, संघ चलता है। हम पंद्रह साधु साध्वी हैं, क्या मैं चलाता हूँ? कौन चलाता है? कुछ नहीं, धर्म में हैं हम। जो क्षण हमारे धर्म के, चाहे मैं धर्म में हूँ, युवाचार्य जी है, प्रवर्तक श्री जी हैं, छोटे संत हैं, बड़े संत हैं, कोई भी संत है, धर्म का बल होता है। ऐसा नहीं कि तुम नहीं ले सकते या तुम नहीं ले सकते, ले सकते हो। अंतर में जागरण आ जाए, धर्म की जागरण आ जाए। धर्म कभी किसी क्षण कभी भी धर्म ऐसा नहीं कहता कि जवानी में होता है, बुढ़ापे में नहीं होता। तुम रोगों से ग्रस्त भी हो जाओ, धर्म तब भी होता है। कोई बीमारी आ जाए, आचार्य भगवान आत्माराम जी को कैंसर का रोग, रमन महर्षि को कैंसर का रोग, आनंद में थे, मुझे कुछ नहीं हो रहा, देह को रोग हो रहा है, मुझको नहीं हो रहा। ये भेद ज्ञान, ये जीव और अजीव का बोध, संसार में घटने वाली घटनाओं में या देह पर आने वाली घटनाओं में, कर्म के उदय में निज तत्व को प्रभावित, निज तत्व अपना आत्मा जो सिर के सिरे से पाम के अंगूठे तक प्रभावित नहीं होता। मिथ्यात्वी और संसार आत्मार्थी में क्या फर्क पड़ता है? जो मिथ्यात्वी है, जो संसारी है, जो संसार के लिए, परिवार के लिए धन इकट्ठा करता है, सुरक्षा चाहता है, वो देह की सुरक्षा में लगा रहा है। चौबीस घंटे अच्छी नींद आ जाए, नींद नहीं आए तो नींद आई नहीं, आए तो नींद ही नहीं आई, रोते रोते उठते हैं, रोते रोते सोते हैं, नहीं आई तो उठ के ध्यान कर लो। कौन मना करता है? सोना जरूरी है क्या? ध्यान करो, कौशक में आओ, चिंतन करो, मनन करो। कितने वर्ष सोते हो गए, एक रात नींद नहीं आई तो नींद नहीं आई, मुझे नींद नहीं, और, और दुखी होते।
मिथ्यात्वी देह की सुरक्षा में लगा हुआ। मिथ्यात्वी को रहते के लिए अनुकूल स्थान मिले, भोजन करने के लिए अनुकूल रस मिले, मन लगाने के लिए मनोरंजन के साधन मिले, अनुरागी का संयोग मिले, सुख सुविधा के साधन मिले, इन सब की आवश्यकता है। किसको? मिथ्यात्वी को, संसारी को। उसका लक्ष्य देह की सुरक्षा होता है। प्रातःकाल से अर्धरात्रि तक, अर्धरात्रि से प्रातःकाल तक देह के लिए निज तत्व को गौण कर देता है, देह के लिए आत्मा को गौण कर देता है। आत्मार्थी देह को गौण करता है और आत्मा को प्रमुखता देता है। आत्मार्थी देह को महत्व ही नहीं देता, वह देह को तपाता है, देह को प्रयोगशाला बनाता है। भूख लगी आज भोजन नहीं करेंगे, आज उपवास कर लेंगे, ये तपाना हुआ। प्यास लगी घंटे के बाद पानी पिएंगे। मन ने कहा घूमने नहीं, घूमने नहीं जाना, टीवी नहीं देखना, बैठ के ध्यान करेंगे, सत्संग में आएंगे, प्रवचन सुनेंगे। ये देह को तपाने के बारह प्रकार का तप, अनशन से लेकर कौशक, देह को तपाने का तप है। आत्मार्थी देह को तपाता है, देह को प्रयोगशाला बनाता है। मिथ्यात्वी देह से मोह करता है और देह से मोह करने से, जैसे देह से मोह करेंगे संसार लंबा होता चले जाएगा। देह से मोह करोगे तो परिवार से करोगे, बेटे से करोगे, पत्नी से करोगे, धन करोगे, धन का संग्रह करोगे और फिर संसार लंबा होता चले जाएगा। आत्मार्थी जड़ के मोह तो उनके तोड़ने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के तपों से, जो आत्मार्थी है जड़ के मोह को तोड़ने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के तप से अपने आप को तपाता है, गुजारता है। भोजन भी मिल जाए तो भोजन लेने से पहले वो कुछ ना कुछ नियम प्रत्याख्यान करता है कि ये ऐसा होगा तो मैं लूँगा, ऐसा नहीं होगा तो नहीं लूँगा। अंतर क्या है? अंतर किसका है? किसका अंतर है? आत्मार्थी का और मिथ्यात्वी का अंतर क्या है? किसका अंतर है? वैराग्य का। वैराग्य होगा तो कहाँ जाओगे? आत्मार्थ के। और वैराग्य नहीं होगा, भोग में रुचि होगी तो संसार लंबा चौड़ा करा है। अंतर वैराग्य का है। और वैराग्य होगा तो क्या होगा? कर्म सिद्धांत पर विश्वास करते हुए वीतरागता के पथ पर आगे बढ़ते चले जाओ। कर्म सिद्धांत पर विश्वास करना, दुख आएंगे, पंचम काल है, मनुष्य जन्म इसलिए मिला है कि यहाँ दुख भी है, सुख भी है, अनुकूल भी है, प्रतिकूल भी है। देव योनि में सुख ही सुख है, पर मनुष्य योनि में दुख भी है। और पंचम काल में दुखम आ रहा ही है, सुख है ही नहीं, तुम कहाँ से मिलोगे? तुम समझो धन कमा के हम सुखी हो जाएंगे, बेटा आ गया तो बेटा सुखी कर देगा आपको, मिथ्या धारणा है। कोई सुख नहीं देता, कोई दुख नहीं देता। व्यक्ति अपने कर्म से सुखी होता है और अपने कर्म से दुखी होता है। तो वैराग्य यदि आपके आ गया, कर्म सिद्धांत पर आत्मार्थी विश्वास करता है। महावीर ने कर्म सिद्धांत पर विश्वास करके साढ़े बारह वर्ष की साधना की। संगम देवता ने कितने कष्ट दिए, भगवान ने समझा मेरे अपने कर्म है तो निमित्त बन करके मेरे कर्मों को उदीरने में सहायक दे रहा है, सहायता दे रहा है। कोई आपकी निंदा करे, कोई अपमान करे, कोई आपको आपको दुख दे, समझो ये निमित्त है मेरा कर्म काटने का। और कोई आपकी प्रशंसा करे, आपके जय जयकार करे, आपके आगे पीछे करे, समझो ये मुझे बुद्धू बनाने आया है, ये मुझे बुद्धू बनाने आया है, कुछ काम होगा तभी मेरे आसपास फिरते हैं। हम छोटे छोटे थे ना जब, तो पैसे तो मिलते नहीं थे, तो हमारे दादाजी थे ना, उसके आगे पीछे फिरते थे। बच्चा है ना आगे पीछे फिरता है, वो दादा भी समझ जाता है, अपनी जेब से निकाल के लाओ दवन्नी ले लो, चवन्नी ले लो, हमें अपना काम हो गया, हम भाग जाते। ऐसे ही जब कोई आपकी प्रशंसा करता है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपको अपना काम निकालने आया या आपको बुद्धू बनाने आया है। किसी की प्रशंसा से प्रभावित मत हो जाना। क्या जरूरत है, तुम सम, संपन्न परिपूर्ण हो, एक आत्मा पर विश्वास करो। एक और जितना तुम आत्मा में चिंतन करोगे, रमन करोगे, आपका सुख बढ़ता चला जाएगा। देखो कुछ भी ना मिले, भोजन भी ना मिले, और कुछ भी करते हुए आप आनंद में रहोगे। आप उपवास करते भी आनंद में रहोगे। आपको पीड़ा आ गई है, उपवास किया, आपको रोग आ गया, मान लीजिए आपने उपवास किया, रोग आ गया, बुखार आ गया, पर आप दुखी नहीं होगे, कोई बात नहीं। देखो रोग आ गया, कर्म आया, कट जाएंगे। दवाई लोगे वो भी तीन दिन लगेंगे, नहीं लोगे वो भी तीन दिन लगेंगे। आत्मार्थी की बात ये हमने कल चर्चा की थी, आज अगले सूत्र की चर्चा करते हैं। भगवान ऐसी स्पष्टता से खुलासा करके उपदेश देते हैं कि श्रोताओं को किंचित भी संशय उत्पन्न नहीं होता। भगवान की वाणी, भगवान जो भी बोलते हैं, श्रोताओं को किंचित भी संशय नहीं होता। डाउट डजंट एग्जिस्ट, असंदिग्ध तुम। श्रोताजनों को किसी प्रकार की भगवान की वाणी का संशय उत्पन्न, संशय क्यों नहीं होता भगवान की वाणी पर? बोलो, संशय क्यों नहीं होता?
हैं?
केवल ज्ञान।
वो केवल ज्ञानी है, आपको संशय क्यों नहीं होता? भगवान की वाणी पर श्रोताओं को संशय नहीं होता। भगवान सर्वज्ञ है, माना त्रिलोकीनाथ है, तीनों लोगों को जानते हैं, पर आपको संशय उत्पन्न क्यों नहीं होता? श्रद्धा है। देखो श्रद्धा, यदि आपको संशय है भगवान की वाणी पर तो डूबोगे। और भाई ने सही उत्तर दिया, हमें श्रद्धा है भगवान, जिस पर श्रद्धा होती है वो कुछ भी कह दे तुम विश्वास कर लोगे। भगवान की वाणी पर हम श्रद्धा से सुनते हैं। भगवान की वाणी, क्योंकि आपने समझा भगवान त्रिकालज्ञ हैं, तीनों लोगों को जानते हैं और जो कुछ भी कहेंगे हमारे मंगल के लिए कहेंगे, तो भगवान की वाणी से हम श्रद्धा से सुनते हैं। और भगवान की वाणी से हमारा मोह टूटता है। कभी भी देख लो, जैसे मैं जो कह रहा हूँ, मैं कुछ नहीं बोल रहा, सारी भगवान की वाणी है। मेरा तो केवल क्या कहते हैं, मुख है, वाणी भगवान की है, या सूत्र जो भी है, भगवान की वाणी से आपका मोह टूटता है। कभी आपका मोह पुष्ट नहीं करते भगवान। संसारी लोग जो आपकी खुशामद करते हैं वो आपका मोह का पोषण करते हैं और आपको अच्छा लगता है? नहीं लगता? लगता है ना? कोई दीक्षा लेना चाहता है, फट मना कर देते हो, नहीं नहीं दीक्षा नहीं लेनी, घर में माता पिता बैठे हैं, उनका क्या हाल होगा। वो मोह का पोषण करते हैं, वो मोह तोड़ते नहीं। तो भगवान की वाणी हम श्रद्धा से सुनते हैं, भगवान की वाणी से हमारा मोह टूटता है। जहाँ मोह होता है वहाँ संशय होता है। संशय कहाँ होता है? जहाँ मोह होता है। और भगवान की वाणी सुनने के बाद मोह टूटता है, वैराग्य आता है, सत्य का बोध होता है। भगवान की वाणी सुनने पर वैराग्य आता है, सत्य का बोध होता है। तिर्यंच के जीव भी भगवान के समोसरण में सभी जीव आते हैं, गाय है, शेर है, और कोई भी वाणी जो सुनता है, चाहे आप देखते हैं कुत्ता है, बिल्ली है, हिरण है, बच्चा है, जैसे आप किसी कुत्ते के पास बोलो ना, कुत्ते को आपकी भाषा क्या समझ में आती है, पर जैसे ही पास से गुजरते हैं आप प्रेम पूर्वक देखते तो कुत्ता आपके पीछे ऐसे ऐसे आता है, मुंह पकड़ के आता है कि कुछ मिलेगा। ऐसे छोटा बच्चा तुम प्रेम से बुलाते हो, माँ बुलाती है तो माँ के पास आता है, माँ घूरती है तो बच्चा पीठ कर लेता है, माँ से पीठ कर लेता है। ठीक है ना? ठीक है ना? ऐसा ही होता है ना। माँ, बच्चा बॉडी लैंग्वेज समझता है माँ की कि माँ मुझे नहीं चाहती अब बात करना, तो बच्चा भी पीठ कर लेता है। बच्चा, छोटे छोटे प्राणी, कुत्ता है, बिल्ली है, हिरण है, छोटा बच्चा है, जैसे ही आप उसके पास जाएंगे वो क्या पकड़, आपके भाव पकड़ लेता है। आपकी लैंग्वेज नहीं जानता, आपके भाव पकड़ लेता है। और भाव पकड़ने से क्या होता है, वो तुम्हारे पास आ जाता है। तो धर्म कहाँ है?
धर्म हृदय से जुड़ा होता है। धर्म कहाँ है? धर्म बुद्धि से नहीं आता, बुद्धि से विज्ञान और धर्म श्रद्धा से आता है। जहाँ श्रद्धा है वहाँ धर्म है, जहाँ बुद्धि है, जहाँ तर्क है वहाँ विज्ञान है। विज्ञान के तर्क के अनुसार विज्ञान ने तोड़ा है, जोड़ा है, धर्म जोड़ता है। वो धर्म जो आत्म धर्म, वो धर्म जो तीर्थंकर द्वारा प्रतूप धर्म। धम्मो शुद्धस्त चिट्ठई सो उज्जो भुवस। ये गाथा भगवान की है। धर्म शुद्ध हृदय में रहे। शुद्ध हृदय किसका होता है? सरल होता है। सरल कौन होता है? जो बच्चा होता है। बच्चा भीतर बाहर एक होता है। जहाँ अंतो तहाँ बाहो, जहाँ बाहो तहाँ अंतो। जैसा बाहर वैसा भीतर, जैसा भीतर वैसे बाहर। तुम कुछ ना करो, सरल बन जाओ, रिजु बन जाओ, तो क्या होगा? धीरे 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 आप ऊपर चले जाओगे। धर्म कहाँ है? रिजु बनो, वक्र नहीं। तुम कितना तप कर लो, यदि माया, वक्र का मतलब माया, कहना कुछ और, करना कुछ और, बताना कुछ और, ये माया। पंचम काल के जीव वक्र ज़्यादा है, सरल नहीं है, रिजु नहीं है। बोलते बोलते कुछ और कर जाएंगे, कहते कहते कुछ और कर जाएंगे। वक्र मत बनना, रिजु बनना, सरल बन जाना। जहाँ वक्रता है वहाँ क्या आता है? यदि आपके पास वक्रता, वक्रता मतलब क्या? माया। जहाँ माया है, माया में ताली नासी। भगवान ने कहा एक व्यक्ति मांस गमन करता है और पारने में क्या करता है? उषा के अग्र भाग जितना आहार लेता है, फिर मांस गमन करता है। मांस मान करते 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 क्या बहुत समय बीत जाता है, पर वह मुक्त नहीं होता। अनंत काल के अनंत गर्भों में भटकता रहे। तो माया नहीं, और आत्मार्थी माया नहीं करेगा, वो सरल होगा, वो रिजु होगा। तो वक्र जब होता है तो अहंकार आता है, कर्ता भाव आता है, शिकायत का भाव आता है। तुम शिकायत क्यों करते हो किसी की? मेरा, तेरा, किंतु परंतु। कोई बात कह दी, नहीं मैंने ऐसे नहीं कहा था, आपके सुनने में फर्क पड़ गया, मैं ऐसे नहीं कहा था। काया माया करके फिर माया करते हैं कई लोग। एक आदत होती है, वो अपनी बात को सिद्ध करने के लिए कई और पॉइंट बोलते हैं, ये और माया लगती है। माया कर ली, स्पष्ट कह दो मुझे दोष लग गया, मैं क्या करूं, बोल गया, मैं क्षमा मांगता हूं। पर कुछ लोगों की आदत है, वो अपने दोषों को छुपाने के लिए माया में माया करते हैं, माया करते हैं और माया में फिर माया करते हैं।
बहुत दोष लगता और गति प्रियंश की गति। तो क्यों होता है शिकायत? तेरा मेरा शिकायत, अहंकार क्यों हो जाता है? क्यों होता है ये? जब हमारा आकर्षण जड़ के प्रति है तभी वक्र बनते हैं हम। शरीर की सुविधा चाहते हैं, शरीर की सुविधा के लिए इंद्रियों की सुविधा चाहते हैं, मनोरंजन चाहते हैं और संसार अच्छा लगता है। कहते तो हैं हम आत्मा की बात, पर कहीं ना कहीं संसार अच्छा लगता है। और फिर शिकायत, किंतु परंतु, मेरा तेरा, मेरी परंपरा तेरी परंपरा, उसकी परंपरा उसकी परंपरा। देखो बड़े बड़े गुरु, बड़े बड़े परंपरावादी लोग अपनी परंपरा को नहीं छोड़ सकते। अहंकार इतना आगे आता है, पूछो मत। बहुत लोग ध्यान करना चाहते हैं पर परंपरा के मोह में इतने फंसे हैं वो निकल नहीं सकते। ऐसा हमने देखा है, तुमने अनुभव किया है। हम तो कहते कोई हमें सिखाए। आचार्य भगवान आनंद ऋषि जी महाराज साहब कितने लघु, कितने रिजु, कितने पवित्र, कितने शुद्ध, कोई आए नीचे बैठ के सीखने को तैयार हो जाते हैं। ऐसा महान आचार्य। उनकी लघुता, उनकी रिजुता ने उनको महान बनाया। उससे बड़े बड़े पंडित बैठे थे, वो क्यों बने? रिजुता ने, सरलता ने। हम उनके पास कभी भी जाते थे, कभी नहीं कहते कि ये मेरा शिष्य है, ये महेंद्र ऋषि जी हैं, वो है। उनके मन में रत्ती भर भय नहीं था। कोई परंपरा का कोई आगे छाती से लगाते थे, हृदय से लगाते थे, अंतर से लगाते थे। आप भोजन करते थे, हम पास में चले जाते, अपने भोजन से भी हमें खिला देते थे, तृप्त हो जाते थे। उनके एकमात्र दर्शन करने से तृप्त हो जाते थे। बोलते कम थे, केवल मात्र देखना। यह है आत्मार्थी का लक्षण, रिजुता का लक्षण, शुद्धता का लक्षण, पवित्रता का लक्षण। तीस वर्ष तक उस महान आचार्य ने shraman sangh को सींचा, तभी अनंत बाबा के नाम से पुकारे जाते हैं, भारत में पुकारे जाते हैं। समझ में आई बात? प्रैक्टिकल उदाहरण दे दिया मैंने, समझ गए? और वक्र भी हैं बहुत सी है, मैं नाम नहीं लेता किसी का। तस्मिच्छामि दुक्कड़म, मैं क्यों नाम लूं किसी के बारे में? जो गुण है उनके प्रकट करने चाहिए। गुलाब को देखो, कांटे को क्यों देखते हो? गुलाब के पास दस कांटे खड़े हैं, हम कांटों की चर्चा क्यों करें? हम तो गुलाब की चर्चा करेंगे। गुलाब खिला है, दस कांटे हैं, और गुलाब के साथ कांटे होते हैं।
ऐसे महान गुरु, ऐसे महान आचार्य, नाम लेते ही आनंद बह जाता है। ऐसे सौभाग्यमल जी महाराज साहब मैंने दर्शन नहीं की, प्रवर्तक जी भाग्यशाली हैं, उन्हें दर्शन किए, बहुत सेवा की, बहुत लाभ लिया। ऐसे महान गुरु कोई कोई विरले होते हैं लाभ लेने वाले। और कोई ऐसे गुरु मिल जाए, चरण पकड़ लेना, छोड़ना मत। ध्यान करेंगे, आंखें बंद, मन वचन का शांत, शरीर शांत, विचार शांत, सृष्टि शांत, वातावरण शांत, हर दिशा हर किनारा शांत शांत शांत। सिर के सिरे से पांव के अंगूठे तक अपने भीतर शुद्ध चेतना का एहसास कीजिए। तुम केवल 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 आत्मा हो। एक सत्य, अटल सत्य, परम सत्य, शाश्वत सत्य तुम्हारे भीतर बह रहा है। अनादिकाल से तुम्हारे भीतर बह रहा है। किसी भी योनि में गए, कुछ भी गए, आपके भीतर वो सत्य है। उस सत्य को जानो, उस सत्य में बहो, उसमें डूब जाओ। किसी विचार, संस्कार, धारणा को महत्व मत देना। अपने में स्थित हो जाना, डूब जाना। और भीतर गहरे चले जाएं, और भीतर गहरे चले जाएं, डूब जाएं भीतर। इसी में एक लंबा गहरा श्वास लें। अरिहंत परमात्मा के चरणों में अनंत कृतज्ञता ज्ञापित करें। एक और लंबा गहरा श्वास, अरिहंत परमात्मा के चरणों में नमन और वंदन। दोनों हाथों को आंखों पे ले जाएं, हल्का सा स्पर्श, धीरे से आंखें खोल सकते हैं। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो वज्रायाणं नमो लोय सब सावनं धम्मो मंगल मुकिटम ahimsa संयमो तवो देवावित्तं नमं संति जस धम्मे श्यामनो। श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पानत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारी लोगुत्तम अरहंता लोगुत्तम सिद्धा लोगुत्तम साहु लोगुत्तम केवली पानत्तो धम्मो लोगुत्तम। चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पानत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चारे शरण और न शरण कोई हो जो भव्य
कोई होगा जो भव्य प्राणी करे आराधन, उसका अजर अमर पद होगा, उसका सदा ही मंगल।
उसका सदा ही।